जनता दल ने मात्र एक उम्मीदवार अति पिछड़ा का दिया और उसके साथ कैसा व्यवहार किया कि कुल मत प्राप्त हुआ लोकसभा चुनाव में सत्ताईस हजार एक सौ बीस, नोटा से तीन सौ ज़्यादा। कि पत्नी को अपमानित किया तब पति को भी अपमानित करेंगे, प्राण नहीं छोड़ेंगे। जब तक अपमान नहीं करेंगे अति पिछड़ा का तब तक मेरा राजनीति में पेटे नहीं भरता है, पचबे नहीं करता है। तेजस्वी यादव आपने अति पिछड़ा का राजनीतिक अपमान की मंशा रखे हुए थे, शर्मसार है कि नहीं? क्या कारण था इस बात का खुलासा करें तेजस्वी यादव। इतना कम वोट क्यों आया जबकि तीन दिन आप वहीं थे? भाई तो हेलीकॉप्टर पर चढ़ने आप दीजिएगा नहीं, पूरा चुनावी अभियान में सीपीआई के नेता को चढ़ने ही नहीं दिए, राजनीतिक रूप से अछूत बना दिए।
2024 का लोकसभा चुनाव समाप्त हो गया है। अब देखिए विधानसभा उपचुनाव की चर्चाएं तेज हो गई है। पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र के रुपौली विधानसभा में उपचुनाव होना है तो वहां चर्चाएं अब तेज हो गई है। जदयू ने तो प्रत्याशी की घोषणा भी कर दी है। महागठबंधन की तरफ से भी चर्चाएं हैं कि विकास कुमार मंडल होंगे जो सीपीआई के कैंडिडेट होंगे, लेकिन bima Bharati के पति भी अब चुनाव लड़ना चाहते हैं। Bima Bharati जी जान लगाई हुई है कि उन्हें जो है तेजस्वी यादव आरजेडी से टिकट दे और वहां से वो चुनाव लड़े। अगर टिकट नहीं मिलता है तो निर्दलीय भी मैदान में उतरने को तैयार है। अब इसी बात करने के लिए हमारे साथ जदयू के मुख्य प्रवक्ता सह एमएलसी हैं। कैसे देख रहे हैं Bima Bharati के पति अब चुनावी मैदान में होंगे रुपौली विधानसभा में?
कि ये महागठबंधन का अंदरूनी मामला है, लेकिन महत्वपूर्ण विषय है कि अति पिछड़ा जाति की गंगोता बिरादरी की Bima Bharati थी। राष्ट्रीय जनता दल ने मात्र एक उम्मीदवार अति पिछड़ा का दिया और उसके साथ कैसा व्यवहार किया कि कुल मत प्राप्त हुआ लोकसभा चुनाव में सत्ताईस हजार एक सौ बीस, नोटा से तीन सौ ज़्यादा। ये हालात किसने पैदा किया? ये तो तेजस्वी यादव आपने अति पिछड़ा का राजनीतिक अपमान की मंशा रखे हुए थे कि आखिर ये आपका वोट स्थानांतरित क्यों नहीं हुआ? गुनाहगार कौन है? आपने विधायिका से भी इस्तीफा दिलवा दिया और पार्लियामेंट के चुनाव में इतना कम मत सत्ताईस हजार एक सौ बीस। तेजस्वी यादव आप शर्मसार हैं कि नहीं? क्या कारण था इस बात का खुलासा करें तेजस्वी यादव। इतना कम वोट क्यों आया जबकि तीन दिन आप वहीं थे? आपने मांग किया तो वहां कहा कि चाहे तो हमको वोट दो या एनडीए को वोट दो। इसका मतलब आपने उम्मीदवार के प्रति आपने दुराग्रहपूर्ण रवैया अपनाया। इसका कसूर इतना ही है ना कि गंगोता बिरादरी की है, कसूर इतना ही है ना कि अति पिछड़ा बिरादरी के है। तो अब सवाल यह उठता है कि विकास चंद्र मंडल भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने अपना प्रत्याशी घोषित किया है और जहां तक मुझे जानकारी है कि इनको इकतालीस हजार वोट पिछले चुनाव में आया था।
भाई तो हेलीकॉप्टर पर चढ़ने आप दीजिएगा नहीं। पूरा चुनावी अभियान में सीपीआई के नेता को चढ़ने ही नहीं दिए, राजनीतिक रूप से अछूत बना दिए। तब तो आपके उम्मीदवार को दस हज़ार दो सौ संतानवे वोट आया है सत्ताईस हज़ार में से रुपौली विधानसभा में, तो क्यों नहीं दीजिएगा मौका आप? यह हालांकि उनका अंदरूनी मामला है, लेकिन हम यह जानना चाहते हैं कि अगर कोई भी उम्मीदवार महागठबंधन के सीपीआई घटक दल से इतर लड़ता है तो सीधा तौर पर ये तेजस्वी यादव के साजिश के तहत अति पिछड़े के अपमान के मंशा के साथ लड़ रहा है।
यानी आप ये आरोप लगा रहे हैं कि अगर राजद नहीं टिकट दे रही है तो वो जो है निर्दलीय अपना ही उम्मीदवार उतार देंगी,
हो सकता है तेजस्वी यादव है, कुछ भी संभव है, कुछ भी संभव है। इसके पीछे मंशा क्या है कि पत्नी को अपमानित किया तब पति को भी अपमानित करेंगे, प्राण नहीं छोड़ेंगे। जब तक अपमान नहीं करेंगे अति पिछड़ा का, तब तक मेरा राजनीति में पेटे नहीं भरता है, पचबे नहीं करता है। जननायक कर्पूरी ठाकुर का अपमान लालू जी ने किया, राजनीतिक अपमान, मेरे पास साक्ष्य और दस्तावेज हैं। और दूसरी तरफ bima bharti को टिकट देकर के अति पिछड़ा का अपमान किया। तो अगर उनके पति चुनाव लड़ेंगे निर्दलीय, तब तो साफ है ना कि आप सीपीआई को उनके औकात पर लाकर खड़ा करना चाहते हैं। यह साफ है ना कि पत्नी का को राजनीतिक रूप से अपमानित करवाया, अब मौका मिला है तो पति को भी कर दें, फिनिशे कर दें एकदम।
यानी फिनिश करना चाह रहे हैं।
हाँ, एकदम गंगोता जाति में जन्म लेना अपराध बना दें।
उधर pappu yadav भी तैयारी कर रहे हैं और अपने निर्दलीय प्रत्याशी को उतारने में लगे हुए हैं,
अरे वो तो निर्दलीय है ही है, तो उनको उनको क्या दिक्कत है? वो तो फ्री फॉर ऑल है सब जगह।
तो फिर तो आपके लिए मुश्किल हो जाएगी वहाँ।
हमारे लिए क्या मुश्किल है, हम तो अपना एनडीए इंटैक्ट है, एनडीए में कहीं कोई अंतर विरोध नहीं है।
पूर्णिया हार गए, रुपौली भी हार जाइएगा,
अभी कोई भविष्यवक्ता तो हम है नहीं, हम कितना वोट से हारे, हम इन्हीं के जैसा हमको सत्ताईस हज़ार वोट आया है, इतना हमको कम वोट नहीं आता है।
लेकिन एक निर्दलीय उम्मीदवार से तो हार गए ना।
अरे हार जीत तो लोकतंत्र में लगा रहता है, लेकिन हम कितना वोट से हारे, पचपन सौ वोट से हारे। आइए बताइए तो सत्ताईस हज़ार एक सौ बीस वोट, इतना वोट तो एगो अथी में विधान परिषद में, विधानसभा में भी नहीं आता है हमारे उम्मीदवार को।
लग रहा है pappu yadav के कैंडिडेट के सामने आपके कैंडिडेट टिक पाएंगे।
अब कौन किससे दिल मिला लेगा कौन जानता है।
तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे जदयू के मुख्य प्रवक्ता सह एमएलसी, तमाम सवालों का जवाब दिया। साथ ही साथ रुपौली विधानसभा में उपचुनाव होने हैं उसको लेकर के भी कहा है कि देखिए अगर सीपीआई के कैंडिडेट वहां से होते हैं विकास चंद्र मंडल तो उन्हें जो है हराने की कोशिश तेजस्वी यादव ही करेंगे, क्योंकि वहां से bima bharti के पति अगर चुनाव लड़ते हैं तो साफ तौर पे है कि राजद ही उन्हें निर्दलीय उतारेगी। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।